अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए पहली टिप की तरफ आते हैं। ये कपड़ों के मैले कफ और कॉलर को लेके है। कई दफ़ा यूनिफॉर्म के कॉलर इस तरह गंदे हो जाते हैं, मैले हो जाते हैं, जिनको साफ़ करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो यहाँ पे मैं ये ट्रिक अप्लाई कर रही हूँ। मैं यहाँ पे शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। जी हाँ, वही शैम्पू जो हम अपने बाल वाश करने के लिए यूज़ करते हैं। जिस तरह बालों से शैम्पू मैल और तेल वगैरह अच्छी तरह से निकाल देता है, इसी तरह इस कपड़े पे, इन कॉलर्स पे जितना भी ऑयल डस्ट वगैरह लगी हुई है, शैम्पू उसको बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन कर देगा। अब मैं टूथब्रश की मदद से इसको इक्वली अप्लाई कर रही हूँ ताकि हर जगह पे जो जितनी भी मैली जगह है शैम्पू अच्छी तरह से पेस्ट हो जाए। ये देखिए, इस तरह से लगा देना है। आपको रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, जिस जस्ट इस तरह से अप्लाई कर दें और पाँच से दस मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ दें। अच्छी तरह से बस फैला देना है आपने इसको और फिर इसको नॉर्मल मशीन वॉश कर लें। जिस तरह भी आप मशीन में डालते हैं, जितनी भी टाइमिंग लगाते हैं, जौन सा भी सर्फ यूज़ करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप इसको वॉश कर लें। मैं भी यहाँ पे रूटीन के मुताबिक सर्फ और सॉफ्टनर डाल के इसको वॉश कर लूँगी। और ये आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे कॉलर साफ़ हुए हैं। ना हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ी, ना रगड़ना पड़ा। और ये आप देख सकते हैं कितने नीट हैं माशाल्लाह से, दोनों शर्ट्स बहुत ही अच्छी क्लीन हुई हैं। तो अगली टिप की तरफ चलते हैं, वो डबल रोटी को लेके है। जब हम कुछ पीसेस निकाल लेते हैं तो इसको सेव करने के लिए या तो हमें इस पर वायर लगानी पड़ती है या रबर बैंड चढ़ाना पड़ता है, तो उसके अल्टरनेट या आप इसको जस्ट एक फोल्ड दे के तो इस तरह नीचे की तरफ इसका जो एनवेलप है इसको नीचे की तरफ कर दें। ये देखिए, इस तरह से कोई कीड़ा मकोड़ा इंसेक्ट इसके अंदर भी नहीं जाएगा और ये सेव भी हो गई। तो नेक्स्ट ट्रिक की तरफ चलते हैं। जब हम किसी भी प्लास्टिक की पैकिंग से कोई चीज़ निकाल लेते हैं, जिस तरह से ये मैंने दालें निकाली हैं, तो अब ये काफ़ी भरे हुए शापर हैं जिनको जो है अगर इसी तरह से रख देंगे तो ये गिरती रहेंगी। इनको अभी डिब्बों वगैरह में भी नहीं हमने डाला है। तो इसी तरह अगर रखना हो तो हम चूल्हे के आसपास ही काम कर रहे होते हैं तो इसको हल्की सी हीट इस तरह से दे देते हैं जहाँ से कट किया हो, और हाथ से इस तरह से प्रेस कर देते हैं। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना कि ये मेल्ट ही हो जाए, हल्का सा इसको गर्म करके तो हाथ से दबा देंगे तो ये इस सील की तरह ही दोबारा से बंद हो जाएगा, जिस तरह से ये सील बंद हो।
ये देखिए, अब ये एयर टाइट भी हो जाएगा और आपकी दालें या जो भी चीज़ इस पैकेट के अंदर होगी वो गिरेगी भी नहीं। ये देख सकते हैं आप, हमें कोई इसके ऊपर बैंड वगैरह नहीं चढ़ाना पड़ा और हमारे पैकेट जो हैं पहले की तरह ही सेव हैं। ये देखिए कितना अच्छा ये दोबारा से सील लग गई है। जितने भी पैकेट्स हों और जितने भी आप इस तरह से बंद करना चाहें, काम करते करते दोबारा से इनको सील बंद करके तो सेव कर सकते हैं आप। तो चलिए अगली ट्रिक की तरफ चलते हैं जो बनाना को लेके है। केले हमने एक दो दिन से ज़्यादा सेव करने हों तो ये ब्लैक हो जाते हैं और फिर बच्चे इनको खाना पसंद नहीं करते। बच्चे तो क्या बड़े भी इसको अवॉइड करते हैं। तो इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक है कि जब आप इस तरह से अच्छे पके हुए केले ख़रीद लें और आप उनको एक हफ़्ते तक सेव करना चाहें तो उसके लिए आप ये कर सकते हैं कि इनको इस बंच को अलग-अलग करेंगे हम। ये देखिए, इस पूरे बंच को इसी तरह से नहीं रखना है, इसको इसके जहाँ से ये बाइंड हुए हुए हैं इससे अलग कर लेना है, बिल्कुल अलग-अलग करके रख देना है। अलग-अलग करके अगर आप रखेंगे और इसको आप खुली हवा में रख देंगे तो एक हफ़्ता तक ये बिल्कुल भी ब्लैक नहीं होंगे और आप इसको उसी तरह से यूज़ कर सकेंगे फ्रेश। ये देखिए, जस्ट इसको गुच्छे से अलग किया है और हमने इसके ऊपर कोई भी चीज़ अप्लाई नहीं की है और ये इसी तरह से सेव रहेंगे। तो अगली ट्रिक की तरफ चलते हैं जो मेकअप स्पॉन्ज को लेके है, जिससे हम बेस वगैरह लगाते हैं तो बेस उसके अंदर चली जाती है तो वो काफ़ी डर्टी हो जाते हैं, हमारी स्किन के लिए भी अच्छे नहीं होते। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पॉट में पानी डाला है और उसके अंदर वो स्पंज डाल के थोड़ा सा डिश वॉश लिक्विड इसके ऊपर ऐड कर दिया है इस तरह से, और फिर हम इसको एक मिनट के लिए ओवन में रखेंगे। ये देखिए, जितने भी आपके पास स्पॉन्ज हों, जिस तरह के भी हों, आप उसके लिए यही टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। जस्ट पॉट में पानी डालें, स्पॉन्ज डालें और डिश वॉश लिक्विड ऐड कर दें और हम इसको एक मिनट के लिए ओवन में रख देंगे। ओवन को स्टार्ट करेंगे। एक मिनट में ये पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा और जो जितनी भी बेस या पाउडर फाउंडेशन वगैरह इसके अंदर जा चुकी है वो सारी की सारी निकल आएगी। ये देखिए, और ये अंदर तक से क्लीन हो जाएंगे। इसको थोड़ा सा इस तरह से दबा दबा के इसके ऊपर पानी डालेंगे तो अंदर तक से ये बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन हो जाएंगे। ये आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा इसके अंदर से फाउंडेशन निकली है।
और जस्ट इस तरह से करके इसको अच्छी तरह से निचोड़ के तो ड्राई कर लेंगे। इस तरह से दबा के देख लेना है जब तक इसके अंदर से झाग निकलता रहे, इसके ऊपर पानी डालते रहें और ये क्लीन करके रख लें। नेक्स्ट टिप जो है वो बेल पेपर को लेके है। ये मुख्तलिफ़ कलर्स में जो बेल पेपर मिलती हैं वो आम मिर्च की निस्बत थोड़ी महंगी होती हैं, तो हम इनको ज़्यादा देर के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो इसको स्टोर करना ज़्यादा देर पॉसिबल नहीं है, ये जल्दी ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। तो इसके लिए ये ट्रिक मैं जो यूज़ करती हूँ, इसको छोटे छोटे पीसेस में काट लेना है। पहले इसको इस तरह से दो पीस में करके अंदर से इसके बीज वगैरह सीड सारे निकाल दिए हैं मैंने। ये आमलेट में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और जिस चीज़ में भी, जिस फूड को भी हमने कलरफुल बनाना होता है उसमें ये डिफरेंट कलर्स अगर यूज़ हो जाएं तो इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। मैंने चूँकि ये ऑमलेट में डालनी है तो ये साइज़ जो है वो बेस्ट रहेगा। इसी तरह से काटते जाएंगे। छोटे छोटे पीसेस में काटेंगे। येलो को भी इसी तरह से काट लिया। और अब हम इनको एक ज़िप लॉक बैग में डाल लेंगे इस तरह से। और इसमें डाल के तो हम इसको फ्रीज़र में रख के कई महीनों तक सेव कर सकते हैं। जब ज़रूरत हो, जितना पोर्शन आपको चाहिए हो निकालें और यूज़ कर लें। ये मैं भी इसको इसी तरह से फ्रीज़र में रख लेती हूँ तो काफ़ी अरसे तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं।